हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में ट्रेड यूनियन एवं साम्यवादी दल से संबंधित प्रश्नों को देखने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, भारत में उन्नीस सौ अठारह में प्रथम मजदूर दंग संघ की स्थापना की थी। तो आंसर हो जाएगा B P Wadia. B P Wadia. B P Wadia के नेतृत्व में वर्ष 1918 में स्थापित महाराष्ट्र मद्रास मजदूर संघ भारत का प्रथम आधुनिक मजदूर संघ संगठन था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना की थी? तो इसका आंसर है ए, महात्मा गांधी 1918 में की थी। अगला क्वेश्चन है, भारत ट्रेड यूनियन कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो प्रथम अध्यक्ष तो जो थे वो लाला लाजपत राय थे। व्याख्या देखते हैं, ट्रेड भारत में ट्रेड यूनियन कांग्रेस, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना N M Joshi, N M Joshi. तो कांग्रेस, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस जो है एम एन जोशी द्वारा 31 अक्टूबर 1920 को बम्बई में की गई थी। इसकी स्थापना का कारण 1919 में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना था। इसलिए भारतीय श्रमिक संगठनों के आप ने आपस में संगठित होने का फैसला किया। इसके प्रथम अध्यक्ष लाला लाजपत राय थे तथा उपाध्यक्ष जोसेफ बैप्टिस्टा एवं महामंत्री दीवान चमनलाल बजाज थे। इस संगठन का प्रथम विभाजन उन्नीस सौ उनतीस में नागपुर अधिवेशन में हुआ था। तो विभाजन भी याद रखेंगे कि उन्नीस सौ उनतीस में हुआ है नागपुर अधिवेशन में। इस समय जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बम्बई में अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस की स्थापना हुई थी। तो अभी हमने देखा था 1920 में। अगला क्वेश्चन है, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के 1920 में बम्बई में हुए प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। तो अध्यक्षता की थी लाला लाजपत राय ने, सी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ उनतीस में नागपुर में संपन्न all India trade union Congress की अध्यक्षता किसने की थी? तो आंसर हो जाएगा, यहाँ पर नागपुर का पूछा है तो जवाहरलाल नेहरू। वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में नागपुर में संपन्न all India trade union Congress की अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी। नागपुर अधिवेशन में ही साम्यवादियों एवं सुधारवादियों के मतभेद का कारण, कारण all India trade union Congress का विभाजन हुआ था। इस अधिवेशन में नेहरू रिपोर्ट की आलोचना की गई थी, अतः दक्षिणपंथी इससे अलग हो गए थे और उन्होंने M N Joshi, B V Giri के नेतृत्व में इंडियन ट्रेड यूनियन फेडरेशन का गठन किया था। अगला देखते हैं, कम्युनिस्ट इंटरनेशनल का सदस्य बनने वाला पहला भारतीय कौन था? तो एम एन रॉय।
कम्युनिस्ट इंटरनेशनल की स्थापना मार्च 1919 में व्लादिर व्लादिमीर इल, इलिच इलिच लेनिन और रूसी पार्टी बोल्शेविक द्वारा की गई थी। एम एन रॉय लेनिन के निमंत्रण पर मास्को गए और कम्युनिस्ट इंटरनेशनल के सदस्य बने। कम्युनिस्ट इंटरनेशनल के सदस्य बनने वाले वे पहले भारतीय थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अक्टूबर 1920 में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के पार्टी की स्थापना के लिए ताशकंद में एकत्र हुए भारतीयों के समूह समूह के मुखिया निम्नलिखित में से कौन थे? तो आंसर हो जाएगा एम एन रॉय। सत्रह अक्टूबर 1920 को एम एन रॉय ने अवनी मुखर्जी, मोहम्मद अली और मोहम्मद शफीक के साथ मिलकर ताशकंद में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, कानपुर षड्यंत्र मुकदमा किस आंदोलन के नेताओं के विरुद्ध था? तो आंसर हो जाएगा साम्यवादी आंदोलन। कम्युनिस्ट आंदोलन की शक्ति एवं बढ़ते प्रभाव को रोकने के लिए कानपुर में एक षड्यंत्र को आधार बनाकर कुछ कम्युनिस्टों पर मुकदमा चला। यह मुकदमा कानपुर षड्यंत्र के नाम से भी जानते हैं। कानपुर षड्यंत्र पूछा जाए या कम्युनिस्ट आंदोलन तो दोनों एक ही हैं। ब्रिटिश सरकार ने वर्ष 1924 में एम एन रॉय, श्रीपाद अमृत डांगे और मुजफ्फर अहमद शौकत उस्मानी, गुलाम शौकत हुसैन, रामचरण लाल शर्मा और सिंगार वेलु चेटियार पर कानपुर में मुकदमा चलाए गए। तो किन किन के ऊपर चलाए गए? एम एन रॉय, श्रीपाद अमृत डांगे, मुजफ्फर अहमद शौकत उस्मानी, गुलाम शौकत हुसैन, रामचरण लाल शर्मा, सिंगार वेलु और चेटियार, इन सभी पर कानपुर का मुकदमा चला। कानपुर षड्यंत्र हो या कम्युनिस्ट आंदोलन, सरकार ने इन पर आरोप लगाए कि ये लोग षड्यंत्र लोग एक षड्यंत्र रच रहे थे जिसका उद्देश्य भारत में क्रांतिकारी संगठन को स्थापित करना था। पेशावर षड्यंत्र और मेरठ के षड्यंत्र मुकदमा भी साम्यवादी आंदोलन के नेताओं के विरुद्ध था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस केस की समस्त समस्त संसार में चर्चा हुई और अभियुक्तों के समर्थन में Albert Einstein, H G Wells, Harold Laski और रूजवेल्ट ने सहानुभूति टिप्पणियां की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा मेरठ षड्यंत्र मुकदमा। उन्नीस सौ उनतीस और तैंतीस के बीच हुए मेरठ षड्यंत्र मामले में तैंतीस तैंतीस थर्टी थ्री श्रमिक नेताओं पर राजद्रोह का मुकदमा चलाया था। इसकी समस्त समस्त संचार संसार में चर्चा हुई और professor Einstein, H G Wells, Harold Laski, Romain Rolland तथा रूजवेल्ट ने इनकी कटु आलोचना की थी। तो मेरठ षड्यंत्र केस काफ़ी इम्पोर्टेंट है।
अगला क्वेश्चन है, ट्रेड यूनियन आंदोलन के क्रांतिकारी चरण का समय था तो 1926 से उनतालीस। ट्रेड यूनियन आंदोलन के क्रांतिकारी चरण का समय 1926 से उन्नीस सौ उनतालीस तक माना जाता है। इस दौरान M N Roy, Muzaffar Ahmad, Shripad A Dange, Shaukat Usmani आदि भारत में ट्रेड यूनियन आंदोलन के प्रमुख नेता थे। अगला क्वेश्चन 1940 में रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी का गठन किसने किया था? तो आंसर हो जाएगा M N Roy, B option. 1940 में रेडिकल डेमोक्रेटिक रेडिकल डेमोक्रेटिक दल की स्थापना एम एन रॉय ने की थी। अजीत राय और इंद्र सेन ने वर्ष 1941 में भारतीय बोल्शेविक लेनिन दल की स्थापना की थी। सचिंद्र नाथ सन्याल ने बंदी जीवन नामक किताब लिखी थी। अगला क्वेश्चन है, सौमेन सौम्येंद्र नाथ टैगोर द्वारा स्थापित दल का क्या नाम था? तो क्रांतिकारी साम्य क्रांतिकारी साम्यवादी दल, बी ऑप्शन यहाँ पर सही है। क्रांतिकारी साम्यवादी दल की स्थापना 1934 में सौमेंद्र नाथ टैगोर द्वारा की गई थी। यह पार्टी भारतीय साम्यवादी दल सीपीआई से टूटकर बनी थी। तो स्टूडेंट आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।